हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। तो friends, RRB NTPC CBT two and group D exam update. तो फ्रेंड्स, फाइनली वो डेट आ गया। जी हाँ फ्रेंड्स, देख लो आ गया Official Notice, पहले ही बताया था। ये जो ग्रुप डी और एनटीपीसी वाले कैंडिडेट्स हैं, इसमें मैक्सिमम लोग मेरे ऊपर विश्वास नहीं कहते करते हैं, कहते हैं मैं फेक न्यूज़ देता हूँ, हमेशा निगेटिव फैलाता हूँ। तो फ्रेंड्स, जो अपडेट मिलेगा मैं वही आपको दूंगा। जब पॉजिटिव न्यूज़ मुझे मिल नहीं रहा है पिछले चार पाँच साल से, तो मैं कहाँ से आपको पॉजिटिव न्यूज़ दे दूँ? ठीक है, जब हमेशा मुझे निगेटिव ही न्यूज़ मिल रहा है तो मैं निगेटिव ही न्यूज़ दूंगा। ठीक है, मैं परसों एक एग्जाम के पोस्टपोनमेंट की बात किया था, आपको मालूम होगा। मैं परसों ही बता दिया था कि एक एग्जाम जो है अनऑफिशियली पोस्टपोन हो चुका है और उसका Official Notice कल या परसों तक आ जाएगा। यानी फाइनली आज दो दिन में आ गया। मैं बोला भी था एक या दो दिन में आ जाएगा। तो अब आप लोग सोचेंगे कैसे इतना डायरेक्टली पहले ही बोल दिया, तो कैसे भविष्यवाणी कर दिया था। तो फ्रेंड्स, मैं भविष्यवाणी कोई भी चीज़ नहीं करता हूँ, जो चीज़ मुझे इन्फॉर्मेशन में बताई जाती है वही बात मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, तो मैं इसके बारे में परसों ही हंड्रेड परसेंट कन्फर्म कर दिया था कि ये एग्जाम पोस्टपोन हो चुका है, बस नोटिस नहीं आया है, नोटिस आ जाएगा। तो मैं किस एग्जाम की बात कर रहा हूँ अब तक आप लोग समझ भी गए होंगे, अगर आप लोग मेरा परसों वाला वीडियो देखे होंगे तो। ठीक है, अदरवाइज मैं आपको नोटिस दिखाई देता हूँ मैं किस एग्जाम की बात कर रहा था, क्योंकि बहुत से लोग होते हैं ना, कहते हैं पहले कुछ और बोल रहा था, बाद में कह रहा है मैं ये बोला था, ये बोला ही नहीं था। ठीक है, तो जिनको अभी विश्वास नहीं है मेरा परसों शाम वाला वीडियो देख सकते हैं, मैं उसमें साफ साफ बोल दिया था कि यूपीपीएससी ए एग्जाम जो है अनऑफिशियली पोस्टपोन हो चुका है, जिसका पोस्टपोनमेंट नोटिस एक या दो दिन में आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, फाइनली आज वो नोटिस आ गया। अब आप लोग कहेंगे इसको ग्रुप डी और एनटीपीसी क्यों रिलेट किए हो, तो ये भी रीज़न है फ्रेंड्स, क्योंकि ग्रुप डी और एनटीपीसी वाले कैंडिडेट्स जो है मेरे ऊपर विश्वास नहीं करते हैं, जो कहते हैं कि हमेशा फेक न्यूज़ फैलाता है, निगेटिविटी फैलाता है। तो फ्रेंड्स, अब मैं झूठा आपको उम्मीद तो नहीं दिला सकता हूँ ना कि आज एग्जाम होगा कल एग्जाम होगा, झूठा उम्मीद मैं क्यों दिलाऊँ जब मैं रेलवे के बारे में अच्छे तरीके से जान रहा हूँ कि रेलवे का क्या सिचुएशन है, क्या सिचुएशन नहीं है, रेलवे कब क्या कर सकता है क्या नहीं कर सकता, मैं कैसे बता दूँ। और जो मुझे इन्फॉर्मेशन अंदर से भी निकल के आ रही है मैं वही बता रहा हूँ। मैं यूपीपीएससी के बारे में भी कन्फर्म बताया था, ठीक है, कि ये एग्जाम पोस्टपोन हो चुका है, बस नोटिस नहीं आया है, तो अब नोटिस आपके सामने आ चुका है। ठीक, तो देखिए विज्ञप्ति तेरह जनवरी आज का भी, सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा सामान्य चयन विशेष चयन परीक्षा दो हज़ार इक्कीस, विज्ञापन संख्या ए पाँच ई एक दो हज़ार इक्कीस दिनांक तेरह अगस्त दो हज़ार इक्कीस के अभ्यर्थियों को एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि विज्ञप्ति संख्या दो सौ तेरह जीरो तीन ई एक दो हज़ार बीस दो हज़ार इक्कीस दिनांक आठ नवंबर दो हज़ार इक्कीस के माध्यम से प्रश्नगत परीक्षा जो दिनांक तेईस जनवरी दो हज़ार बाईस को प्रस्तावित थी अपरिहार्य कारणों से स्थगित की जाती है। उक्त लिखित परीक्षा अब दिनांक सत्रह अप्रैल दो हज़ार बाईस को आयोजित की जाएगी। अरविंद कुमार मिश्र, परीक्षा नियंत्रक। तो फ्रेंड्स, मैं आपको ये भी बात बताया था कि जब ये लोग एग्जाम पोस्टपोन करेंगे तो दो तरीके का रीज़न लिख सकते हैं। एक तो लिखते हैं अनअवॉइडेबल रीजन, इंग्लिश में अगर बात करें तो, अगर हिंदी में बात करें तो अपरिहार्य कारणों से, ठीक है, ये सामने आपके आ चुके हैं, लिख दिया है ना अपरिहार्य कारणों से, या फिर ओपनली अगर लोग लिखते हैं तो क्या लिखते हैं यहाँ पे, due to Covid situation, due to M मतलब कि इन सर्च ऑफ कोविड, जो भी है मतलब ऐसे लिखते वो, या तो ओपनली उस बात को रीज़न को रखते हैं, या फिर कहीं कोई रीज़न नहीं देना होता इन लोग को। तो अभी मैं आज भी शायद ये बात किया हूँ आज के वीडियो में कि जब ये लोग ओपनली बोलते हैं तो पूरा रीज़न रखते हैं, ओपनली नहीं बोलते हैं तो बस बोल देते हैं अनअवॉइडेबल रीज़न या फिर अपरिहार्य कारणों से, यानी जो हमारे हाथ में नहीं, जिसे टाला नहीं जा सकता है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स, मैं कैसे दावे के साथ आपके ग्रुप डी एनटीपीसी के बारे में भी ऐसा बोल पा रहा हूँ कि आपके एग्जाम पोस्टपोन हो जाएंगे। ठीक, बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि जब इलेक्शन हो रहा है तब एग्ज़ाम क्यों नहीं होगा। भैया यही तो मेन रीज़न है, इलेक्शन हो रहा है इसीलिए तो एग्ज़ाम नहीं हो पाएगा। कोविड तो कोविड है, कोविड तो आज भले ढाई लाख आगे आ गया, प्लस दूसरा रीज़न भी सामने आ गया है, इलेक्शन खुद आ गया है, जिससे आप लोग कंपेयर कर रहे हैं। आप लोग को लग रहा है कि इलेक्शन और एग्ज़ाम बराबर है, तो यही तो गलत है। इलेक्शन और एग्ज़ाम जो एक दूसरे के बिल्कुल अपोजिट है। अगर इलेक्शन होगा तो एग्ज़ाम नहीं होगा, या फिर अगर एग्ज़ाम होगा तो इलेक्शन नहीं होगा। अब आपको मैं कितना एग्जाम्पल दूँ, अभी S S C C H S L का एग्ज़ाम चल रहा था दो हज़ार बीस में, तो बंगाल में इलेक्शन चल रहा था, तो बंगाल में उस एग्ज़ाम को रोक दिया गया था, ठीक है। और बिहार जब इलेक्शन हुआ तो बिहार के सारे वैकेंसीज को रोक दिया गया, सारे एग्जाम्स को रोक दिया गया। तो खुद आप लोग सोच लो कि कैसे अभी एग्जाम्स हो सकते हैं। अभी भी पांच राज्यों में एग्जाम है, तो आप लोग यहाँ भी कहोगे कि इन पांच राज्यों को रोक दिया जाएगा, बाकी राज्यों में एग्जाम करा दिया जाएगा। ये पॉसिबिलिटी आप बना सकते हैं, सही है, जायज़ है। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे केवल इलेक्शन ही इशू नहीं है, यहाँ पर कोविड का भी इशू है, जिसके बारे में आपको लगातार बता रहा हूँ, ठीक है। मैं पिछले दस पंद्रह से लगातार ये बात कह रहा हूँ, लेकिन फिर भी कुछ लोग कोई भी बात लेके आ जा रहे हैं, कोई बात लेकर आ रहा है। कोई अभी group D exam N S C I T से करा रहा था, अब वो हल्ला शांत है, अब कोई प्रूफ नहीं मिल रहा उन लोगों को, कोई मेल रिप्लाई नहीं मिल रहा है, कोई I T I reply नहीं मिल रहा है, नहीं तो वहाँ पर फिर नया अफवाह फैलता, ठीक। और कोई क्या कह रहा था कि जो ग्रुप डी एग्ज़ाम है आ, मतलब कि वो शायद एक महीने में ख़त्म हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, बहुत सारी अफवाहें फैल रही थी। अभी कल एक नया अफवाह फैला है ntpc result को लेकर के कि रेलवे अधिकारी ने बता दिया है कि आपका एग्ज़ाम जो आपका रिजल्ट है वो पंद्रह तक या फिर उससे कुछ दिन पहले आ जाएगा। भैया ये तो बात नोटिस में ही मेंशन है, तो रेलवे अधिकारी ने कब बता दिया? कोई प्रूफ मुझे दिखा दो रेलवे अधिकारी ने बताया हो तो, ठीक है। अभी इसके साथ साथ फ्रेंड्स, हाँ वो एक और वायरल खबर है कि नो वैक्सीन नो एग्ज़ाम, यानी कि अगर वैक्सीनेशन नहीं तो परीक्षा नहीं, ठीक है। इस पर भी अफवाह फैलाया जा रहा है गवर्नमेंट ऑर्डर के नाम पर। इस पर मैं वीडियो अभी तक ला नहीं पाया हूं, मैं पिछले दो तीन दिन से सोच रहा हूं कि इसकी सच्चाई मैं आपके सामने लाऊं प्रूफ के साथ। जैसे मैं एक सच्चाई सामने लाया था जब अफवाह फैलाया गया था कि अभी किसी भी एग्ज़ाम पर रोक नहीं लगेगा, सारी परीक्षाएं अपने समय पर होंगी, और इसे गवर्नमेंट का ऑर्डर बताया जा रहा था और इसे रेलवे एग्ज़ाम से जोड़कर दिखाया जा रहा था, जबकि वो न्यूज़ स्कूल कॉलेज के लिए था, यूनिवर्सिटीज़ के लिए था। वो लोग ये बोले थे कि जो स्कूल कॉलेज में एग्ज़ाम्स वगैरह हो रहे हैं उन पर रोक नहीं लगेगा, ठीक है। उसमें रेलवे एग्ज़ाम या फिर किसी अदर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम का कहीं भी कोई मेंशन नहीं था कि हाँ ऐसा कुछ रेलवे एग्जाम्स के लिए कहा जा रहा है। और बिल्कुल ऐसा ही कुछ वैक्सीनेशन को भी लेकर के अफवाह फैलाया जा रहा है। तो यहाँ भी मैं आपको प्रूफ दिखाऊंगा, वैक्सीनेशन का रेलवे एग्जाम से कोई लेना देना नहीं है और वैक्सीनेशन का बाउंडेशन कभी भी लगाया भी नहीं जा सकता है।
बिल्कुल ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो जाएगा और कैंडिडेट्स इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट तक जा सकते हैं, ठीक है। मैं हमेशा कहता हूँ आप लोग अपने एजुकेशन को थोड़ा बढ़ाओ ताकि आप लोग किसी से भी लड़ सको अपने नॉलेज के बेस पर। अगर आपको अपना कॉन्स्टिट्यूशन मालूम है तो आपके साथ कोई भी गलत नहीं कर सकता है। तो ये बिल्कुल अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो जाएगा अगर कोई कहता है कि अगर आपने वैक्सीन नहीं लगवाया है तो आप ये काम नहीं कर सकते, वो काम नहीं कर सकते, तो बिल्कुल अनकॉन्स्टिट्यूशनल है क्योंकि आर्टिकल 21 के बिल्कुल खिलाफ है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप लोग से बस यही कहूँगा, ये सब अफवाहें हैं, वैसे मैं डिटेल वीडियो इस पर ला दूंगा। अभी कल एक नोटिस का अफवाह फैलाई था, वही वीडियो मैं नहीं ला पाया अभी तक, ठीक है। इतनी सारी अफवाहें फैल जा रही है, मैं किसे किसे मतलब क्या करूँ, ठीक है। तो जो भी हो, बट जो एग्ज़ाम पोस्टपोनमेंट की खबरें हैं बिल्कुल सही है फ्रेंड्स, एग्ज़ाम पोस्टपोन हो रहे हैं। आपके सामने मैंने एक प्रूफ दिखाई दिया, देखो यहाँ लिख दिया इसलिए ना, देख लो आ गया Official Notice, पहले ही बताया था। तो इसके बारे में परसों ही बता दिया था कि अनऑफिशियली जो है पोस्टपोन हो चुका है, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक। और मैं बोला था कि नोटिस एक या दो दिन में तो आना तय है, तो फ्रेंड्स दो दिन में फाइनली आ चुका है। हो सकता है अब आप लोग विश्वास कर लें मैं क्या कह रहा था, किस बेस पे कह रहा था, ठीक है। अदरवाइज कहने को तो बहुत लोग बहुत कुछ कहते हैं। आपको मालूम होगा मैं S S C C H S L के बारे में भी बहुत पहले ही बता दिया था कि एग्जाम पोस्टपोन हो जाएगा पिछले बार वाला, और पोस्टपोन हुआ भी था। S S C M T S के बारे में भी बताया था, वो भी पोस्टपोन हुआ था, ठीक है। तो मैं वैसे ही हम बात नहीं करता हूँ, जब प्रूफ रहता है तभी बोलता हूँ, अदरवाइज़ नहीं बोलता हूँ, ठीक है। बाकी आप लोग के ऊपर डिपेंड करता है आप किस पे विश्वास करते हैं, किस पे विश्वास नहीं करते हैं, ये तो आपका मन है, ठीक है। आप लोग फ्री हैं और कह सकते हैं कि मतलब कि स्वतंत्र देश के स्वतंत्र नागरिक हैं, आपका जो इच्छा वो आप सोच सकते हैं, कोई आपको सोचने से रोक नहीं सकता है। लेकिन फ्रेंड्स अगर आपको ज़रा सा ही मेरी बात समझ में आई हो, पसंद आई हो, तो एक थम्स अप जरूर कर देना, ठीक है। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना, और अगर चैनल को सब्सक्राइब कर ही दिए हो तो बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि आपको नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले मिल सके और आप मेरा वीडियो सबसे पहले देख सकें, ताकि सबसे आप कह सकें कि जेन्युइन इन्फॉर्मेशन मुझे सबसे पहले मिला है, ठीक है। अभी जो न्यूज़ तक वाला जो न्यूज़ था मैंने आपको दिखाई दिया कैसे फेक है वो, उसमें कोई रियलिटी नहीं है। अब ये भी आपने देख ही लिया कि मैं परसों किस बेस पे बोल दिया था और कैसे वो रिजल्ट आपके पास आ चुका है, मतलब उसका नोटिस आ गया पोस्टपोनमेंट का। तो अब मुझे बहुत ज़्यादा कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी के लिए बस इतना ही। Thank you. जय हिंद, जय भारत।